दोस्तों, भारतीय जीवन बीमा निगम यानी कि LIC ने अपने ग्राहकों को होने वाले फ्रॉड से बचने के लिए एक अलर्ट जारी किया है। ये अलर्ट LIC ऑफ इंडिया ने ट्वीट करके भेजा है। LIC के मुताबिक ग्राहकों को कॉल करके भ्रमित किया जा रहा है और कुछ जालसाज और फ्रॉड लोग LIC अधिकारी बनकर, एजेंट बनकर या फिर आईआरडीए के अधिकारी बनकर के कस्टमर्स को फ़ोन करते हैं और इस कॉल में वे इंश्योरेंस पॉलिसी से संबंधित कई निजी जानकारियां लेकर के फ़ायदों को बड़ा चढ़ा करके बताते हैं और इस प्रकार से वे प्रेजेंट में पॉलिसी को सरेंडर करने के लिए ग्राहक को राज़ी करते हैं और उसके बाद उस पैसे को उनके अकाउंट से निकालने की कोशिश करते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है Krishna Lodhiyal और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको हर रोज़ इंश्योरेंस और फाइनेंशियल अपडेट्स से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहती हैं। LIC ने ट्वीट करके अपने ग्राहकों से अलर्ट रहने के लिए कहा है और ट्वीट में उन्होंने ये भी कहा है कि ग्राहक किसी भी प्रकार की पर्सनल इन्फॉर्मेशन किसी के भी साथ फ़ोन पर शेयर न करें। इसके अलावा अगर आपको कोई अपरिचित किसी भी आदमी का फ़ोन आता है और वो आपको LIC की पॉलिसी से संबंधित कोई पर्सनल डिटेल्स मांगता है तो आप उन्हें कोई भी डिटेल्स शेयर न करें। इस टाइप के सस्पिशियस कॉल्स को आप एक पर्टिकुलर ईमेल एड्रेस पर रिपोर्ट कर सकते हैं, जो ईमेल एड्रेस आपको स्क्रीन पर दिखाई जा रही है, जिसमें लिखा है S P U R I O U S C A L L S at L I C India dot com. ये ईमेल एड्रेस है, इस पर ईमेल करके आप अपनी शिकायत दर्ज भी करा सकते हैं। दोस्तों, LIC ने ये भी बोला है कि आपको fraud call से सावधान भी रहना है। LIC ने अपनी तरफ से जारी किए गए अलर्ट में साफ-साफ कहा है कि किसी भी ग्राहक को अगर कोई भी नंबर में कोई भी शक होता है तो उस नंबर को तुरंत वो अटेंड ना करें और हो सके तो जो ईमेल एड्रेस मैंने आपको बताया था उस पर उसको रिपोर्ट ज़रूर करें। LIC ने ग्राहकों को सुझाव भी दिया है कि वो अपनी पॉलिसी को LIC के आधिकारिक वेबसाइट पर रजिस्टर कर लें, जिसमें LIC ने LIC कस्टमर ऐप लोगों को प्रोवाइड किया है, जो LIC का ऑफिशियल ऐप है, उस पर आप अपना अकाउंट बना करके आप अपनी जानकारियाँ ले सकते हैं। और अगर आप चाहें तो अपने ऑफिशियल जो आपका LIC एजेंट है उससे संपर्क करें, वो आपको सारी जानकारियाँ निकाल करके दे सकता है। इसके अलावा भी LIC ने अपने ग्राहकों को कई बातों का ध्यान रखने का अनुरोध भी किया है, जिसमें सबसे पहले कंपनी ने कहा है कि वो किसी भी ऐसे एजेंट से ही पॉलिसी खरीदें जिनके पास आईआरडीए द्वारा जारी किया गया लाइसेंस हो या LIC द्वारा जारी किया हुआ आईडी कार्ड हो। इसके अलावा अगर किसी ग्राहक को कोई भ्रामक कॉल आते हैं तो वो S P U R I O U S C A L L S at L I C India dot com पर ईमेल करके अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं। ग्राहकों के पास LIC की वेबसाइट पर जाकर ग्रीवेंस रिड्रेसल ऑफिसर्स के डिटेल्स वहां पर आपको मिल जाते हैं और उनसे संपर्क करने का आपको विकल्प दिया गया है। अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो हम पर्सनली ये सजेस्ट करते हैं कि हो सके तो सबसे पहले अपने LIC एजेंट से संपर्क करें, अगर उसके बाद अगर आपको उनका नंबर नहीं मिल पा रहा है, उनसे कांटेक्ट नहीं हो पा रहा, तो LIC का जो ऑफिशियल हेल्पलाइन नंबर है वो हम स्क्रीन पर आपको दिखा रहे हैं, इस पर भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि LIC का अपना हेल्पलाइन नंबर है जो आपको आपकी जानकारियाँ दे सकते हैं। हालांकि इसके लिए भी आपको प्रॉपर वेरिफिकेशन स्टेप्स से गुजरना होगा। जब डिटेल्स आप वेरीफाई करा देंगे तभी आप अपनी डिटेल्स ले सकते हैं। इसके अलावा आप डायरेक्टली हमसे भी संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि मैं खुद LIC का एक ऑथराइज्ड LIC एजेंट हूँ। मेरे पास LIC द्वारा जारी किया गया आईडी कार्ड है, लाइसेंस है IRDA की तरफ से दिया हुआ। तो जितनी पॉसिबल डिटेल्स हो पाएंगी मैं भी आपको आपके LIC से संबंधित जानकारी दे सकता हूँ। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर eight seven four five nine three four five nine four है।
दोस्तों, कल इसी चैनल पर मैं आपको 10 से 11 मिनट की एक फेक कॉल सुनाने वाला हूं, जिसमें स्टेप बाय स्टेप आप ये जान पाएंगे कि किस तरीके से ये फ्रॉड कॉलर्स आपकी निजी जानकारियां लेकर के आपको चूना लगाने की कोशिश करते हैं और आपकी LIC पॉलिसी से पैसा निकालने की कोशिश करते हैं और या फिर उसको सरेंडर करने के लिए कोशिश करते हैं। किसी भी तरीके से आपके अकाउंट से पैसा निकाले जा सकते हैं। कल जो वीडियो आएगी वो आपकी आंखें खोल देगी। तो इस तरीके से आपको फ्रॉड लोगों से बच के रहना है और इस वीडियो में बस इतना ही।
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और एक अनुरोध मैं आप सभी से करना चाहूँगा कि इस टाइप के फ्रॉड से आपको बचना है और अपनी निजी जानकारियाँ कभी भी किसी भी अपरिचित आदमी को आपको नहीं देनी है। Thank you so much for watching.